मुट आपा है किद्मी फैल्यों का सबसे बड़ा कारण शुरुआत में ही दिखते हैं ये लक्षन जीवन शेली में बदलाओं के कारण और खाएन की कलड आदतों के कारण किद्मी रोगियों की संख्या दिन बधिन बढ़ती जा रही है क्या आपको पता है कि हर साल लगभग साड़े, आठि लाठ लोग किद्मी रोगों के कारण मर जाते हैं, पहला जीवन शैली और खान पान आपके किड्मी को बुरी तरह प्रभावित करते हैं जिसके कारण किड्मी ठीक से खून फटा नहीं कर पाती है। खून जब ठीक से फटा नहीं होता तो खून में मौझूद अप्षिष्ट पदार्थ और जहरेले पत्वाइ कठा होकर किड्मी और अन्य अंगों को नुकसान पहुचाते हैं। किड्मी या। गुर्दे रेड की हड़ी के दोनों सिरों पर भी इनके आकार के दो अंगोते हैं। जिन्हें किड्नी कहते हैं। शरीर के रख्ट का बड़ा हिस्सा गुर्दों से होकर गुजड़ता है। गुर्दों में मौजूद लाखों ने फून न लिकाए रख्ट को छान का शुद करती हैं। ये रख्ट के अशुद भाग को मूत्र के रूप में अलग। भेजती हैं। किड्नी रोग का शुरुआती अवस्था में पता नहीं चल पाता और यहां इतना खतरनाक होता है कि बढ़कर किड्नी फैल्यो का रूप ले लेता है। सबसे बड़ा कारण मूतापा क्रोनिक किड्नी डिजीज विश्व की लगबग 10 प्रतिशत जन संख्या को जीवन में कभी न कभी प्रभावित करते हैं। इस रोग से किड्नी को भारे नुकसान होता है। जिसकी वजह से कई बार रोगी को अपनी जानगवाने पड़ती है या एक किड्नी से जीवन भर काम चलाना पड़ता है। पैन इंड्या रपोर्ट के अनुसार भारत में किड्नी रोगों के 50 प्रतिशत से ज्यादा मामलों में इसकी वजह मूटापा पाया गया है। काई लोग शरीर से मौटे नहीं होते हैं लेकिन उनका पड़ निकला हुआ होता है। क्रॉनिक किड्नी डजीज का सबसे बड़ा कारण यहीं पेट कम मौटापा है। दरसल किड्नी के बेमारी के लगशन उस वक्तों धर कर सामनी आते हैं। जब किड्नी 60 सेकेंड पे 65 प्रतिशत डेमेज हो चुकी होती है। इसलिए इसे साइलेट किला भी कहा जाता है। दायबटीज और ब्लड प्रेशर भी है कारण दायबटीज और ब्लड प्रेशर किड्नी फेल होने के सबसे बड़े कारण है। दायबटीज के 30 से 40 प्रतिशत मरीजों की किड्नी खराब होती है। इन में से 50 प्रतिशत मरीज ऐसे होते हैं। जिए बहुत देर से इस बेमारी का पापा चलता है और फिर उन्हें डायलिसस या किड्नी ट्रांस्प्लांट करवाना पड़ता है। क्रोनिक किड्नी डिजीज किसी भी इलाज से पूरी तरह ठीक नहीं हो सकती। अंते मवस्ता में उप्रोपता। बेमार्यों का उप्चार केवल डायलिसस या किड्नी प्रत्यारोपन से ही संभव है। शरुवाती लक्षन शरीर में सूजन का होना, पेशाब की मात्रा में कमी होना, पेशाब में प्रोटीन या खून का आना, जलन होना, पेशाब बार बार आना, भूक की कमी होना और जीम में चलाना, शरीर में रक्त की कमी होना और ब्लॉर प्रेशा का बढ़ा होना, किड्न किदनी ट्रान्सप्लांट में किसी दानदाता या डोनुक के दवारा धिया गया गुर्दा मरेज के शरीर में प्रत्यारोपित का दिया जाता है, इसके बाद डायलसस की जरूरत नहीं बढ़ती, आजकल किद्नी ट्रांस्प्लांट के परेनाम काफी अच्छे हो गए है, प्लाज्मा एक्सचेंज, रिटॉक्सी मेड, आईजी आईजी आदी विदियों के जरिये दूसरे ब्लट क्रुप के दौन बाता की किद्नी भी मरेज को प्रत्यारोपित की जा सकती है, इसे कभी ओंपेटबल ट्रांस्प्लांट कहते हैं, किद्नी प्रत्यारोपित मरेज कुछ सवधानियां बरते, तो अच्छा जीवन व्यतीट कर सकते हैं, जैसे समय से दवाओं का सेवन करना, इंफेक् के जीव सकते हैं